नमस्कार दोस्तों माई से बिस सी क्लास में आपका स्वागत है अध्याए एक हमारे आसपास के परदार भाग 6 कक्षान 9 यह हमारे लेक्चर का लाश्ट भाग अंदिम भाग 6 भाग होगा इसके बाद यह अध्याए समाप्त हो जाएगा तो इस अध्याए में हमने कुछ महत् प्रूट कोशन लिए हैं उसको दिखाते हैं कौन-कौन से हैं गर्मियों में घड़े का जल ठंडा क्यों होता है कप किया पेक्षा प्लेट से हमें कर्म दूद चाय जल्दी क्यों पी लेते हैं परदार्त की अवस्ताएं परदार्त की अवस्ताओं के भी बारे में हम कर चुके थे थोस द्राव और कैस लेकिन पांच चुई और चटी हमने नहीं पढ़े थी सोरी चौति और पांच नहीं पढ़े थी प्लाज्मा और बी-ई-सी ठीक है और पढ़ेंगे कैल्वीन को तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले करेंगे गर्मियों में घड़े का चल ठंड़ा क्यों रहता है तो घड़े की सता पर चिद्र पाय जाते हैं छोटे चोटे चिद्र पाय जाता है इन चिद्रों से निकल के पानी का वास्व और सरजन होता रहता है और जिस सता पर वास्व और सरजन होता है वा सता ठंड़ी हो जाती है साफ है जब घड़े की सत्व पर बास और सर्चन की प्रक्रिया चलती रहती है उससे उसके दिवारे ठंडी होती रहती है इसी के चलते मटके का पानी ठंडा रहता है तो इसे कैसे समझते हैं आपके एक ड्रॉइंग बनाता हूं मैं इस चितर समझने समझान की कोशिस करता हूं जो आप यह देख रहे हैं चोटे-चोटे चितर है जो नारे होते हैं जो इसके सर्फेस होते हैं काफि चोटे-चोटे छिद्र पाय जाते हैं और जो जल होता है इनी छिद्रों से बाहर निकलता रहता है जैसे ही बाहर निकलता है जैसे ही सरफेस पर आता है जैसे ही सतव पर आता है आपको पता है जो वास्प कंड़ प्रक्रिया है सतव ही प्रक्रिया है तो जो बाहर निकल पात यह वास्प हो ज रहता है ठीक है और यह प्रक्रिया नीरंतर चलती रहती है जिस वज़े से मटके को जो पानी है वो ठंधा बना रहता है उमीद है आपको समझ में आ रहा होगा अगले प्रशन के लिए पेच प्लट रहते हैं मरा अगला प्रशन था कप की अपेक्षा प्लेट में से हम गर्म दूद्ध जल्दी पी लेते हैं चाहे दूद्ध चाहे चाहे हो तो हम एक कप बनाते हैं कप प्लेट तो कप में गर्म रहता है और जबकि कप के पेक्षा इसमें ठंडा रहता है ऐसा क्यों होता है क्योंकि जो इसका सत्व है यह बहुत ही कम है किसके प्लेट के पेक्षा और वास्पिकरण इसमें जादा होता है जिस वज़े से प्लेट में रखा दूद या चाय जल्दी ठंडा हो जाता है जब कि कप में रखा जल्दी ठंडा नहीं होता क्योंकि वास्पिकरण एक सथा ही प्रक्रिया है जिस वज़े से प्लेट में जल्दी होता है अगला प्रश्णता अवस्थाएं पर्दार्द के वस्थाएं आज हम करेंगे चान में प्लाजमा चौथी और पाजमी प्लाजमा बी इसी बोस अंस्टाइन कंडेंसेट ठीक है तो यह आपके एंस्टाइन के बुक में भी दिया गया है पाजसा थोड़ा सा पढ़ते देखते हैं क्यों आप उन्होंने क्या कहा है ठीक है अब वैज्ञानिक परदार्द की पांची अवस्थाओं की चर्चा कर रह अधिक उड़्जा वाले और अत्याथिक उत्तेजित होते हैं यह कड़ आइने क्रित गैस के रूप में होते हैं फ्लोरसेंट ट्यूब और नियोन बल्ब में प्लाजमा होता है नियोन बल्ब के अंदर नियोन गैस और फ्लोरंसेट ट्यूब के अंदर हीलियम या कोई अन् विद्दुत ओर्जा प्रवावित होने पर यह गैस आएनिकरित यानि आवेशित हो जाती है तो जो पांची अवस्था है उसे आवेशित अवस्था मानी जाती है आवेशित होने से ट्यूब या बल्व के अंदर चमकीला प्लाजमा तयार होता है यही पांजवी अवस्ता है प्लाजमा तयार होता है ठीक है यही कारण है जिसके वज़े से जो सूर और तार चमकते हैं यही कारणा अगर आके ध्यान से देखें तो प्लाजमा के कारण ही सू उमीद्ह समझ माहर होगा और इसकी पांचे ववस्था है बीएसी बोस अंस्टाइन कंडन्सेट ठीक है सन 1920 में भारते वयक्यानिक याद रखना जो पांचे व्वस्था हो भारते वयक्यानिक ने पहले ही खुझ दी थी सतेंद्र नाथ बोस ने परतार्थ की पांचें अवस्था के लिए कुछ गड़नाएं की थी इन्होंने प्रकासित नहीं किया था लेकिन गड़नाएं की थी की नहीं एक परधार एक जस्ट करता एक पांचमी अवस्था होती है जिसे बाद में खोज भी ले गया जिसे बोस अंस्टाइन कंडंसेट बी ए सी कहा जाता है और ये इसके लिए नोबल प्रुसकार भी मिला बाद में बैग्यानिकों को और किसे मिला सन 2001 में अमेरिका के एरि नोबल प्रुसकार से समानित किया गया ठीक तो बात में ये पांच अवस्था खोज भी ली गई थी या यह कह सकते हो एक भारते विए ज्यानिक ने भी इस अवस्था की खोज की ठीक है आगे चलते हैं कैल्विन को डिगरी सेल्सेस में बदलना ठीक है तीन सो कैल्विन को डिगरी सेल्सेस में बदले ठीक है कैल्विन को डिगरी सेल्सेस में बदलने के लिए उसमें से 273 माइनस कर देते हैं जिस प्रकार यह है आपका 300 Kelvin, ठीक है, 300 के माइनस 273 करता हूँ, ठीक है, तो यह 27 आता है, ठीक है, और यह degree Celsius में कन्वर्ट हो गया, ठीक, इसी प्रकार, दूसरा है, डिगरी Celsius को, बदलना किसमें, Kelvin में, इसको करने के लिए, प्लस 273 कर देंगे, तो डिगरी Celsius को Kelvin में बदल जाएगा, जैसे, 25 डिगरी Celsius को, आपको बदलना है, Kelvin में, ठीक है, तो इसमें 25 प्लस, 273, तो इसो एड़ करने के बाद हो जाएगा, 298, 298 Kelvin, और यह Kelvin में चेंज हो जाता है, आज का अध्या यहीं समाप्त होता है, फिक है, उमीद है, आपको समझ में आई होगी, कोई भी समझ से आओ, तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तब तक के लिए नमस्कार,